Good morning students, welcome back to our channel. कल हमने growth और reproduction के बारे में डिस्कस किया था। हम living world का जो फर्स्ट टॉपिक है उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम जो बाकी के जो बचे फीचर्स हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स के उनके बारे में बात करने वाले हैं। growth और reproduction के बारे में हमने ये चीज़ डिस्कस की थी कि ये दोनों ही फीचर्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स के डिफाइनिंग फीचर्स नहीं हैं। हमने ये देखा था कि किसी भी फीचर को डिफाइनिंग होने के लिए दो कंडीशंस फुलफिल करना ज़रूरी होती हैं। पहली कंडीशन ये होती है कि वो फीचर सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स शो करे। दूसरी कंडीशन ये होती है कि वो फीचर कोई भी नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म ना शो करे। अब क्योंकि जो growth है वो नॉन लिविंग थिंग्स भी शो करती हैं, जैसे कि हमने माउंटेन का एग्जाम्पल लिया था, हमने ग्लेशियर का एग्जाम्पल लिया था, तो ये एक नॉन डिफाइनिंग फीचर हो गया। उसके बाद reproduction, reproduction सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स शो नहीं कर रहे थे, that's why it is also not a defining feature of living organisms. आज हम पहला फीचर डिस्कस करेंगे METABOLISM, उसके बाद cellular organisation and last one is consciousness. So let us start with metabolism. देखिए, मेटाबॉलिक रिएक्शंस क्या होती हैं, METABOLISM क्या चीज़ है। आपके स्कूल में केमिस्ट्री लैब है, आप उस लैब में बहुत बार गए होंगे, आपने टेस्ट ट्यूब्स के अंदर बहुत सी केमिकल रिएक्शंस करवाई होंगी। जिस तरीके से लैब में आप बहुत सी केमिकल रिएक्शंस देखते हैं, ठीक उसी तरीके से लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी भी एक छोटी सी लैब है जिसमें बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस चलती रहती हैं। इन रिएक्शंस में कभी कुछ बनता है, कभी कुछ टूटता है, कभी एक चीज़ से कोई दूसरी चीज़ बनाई जाती है, एक चीज़ दूसरी चीज़ में ट्रांसफॉर्म होती है। बट हमारी बॉडी के अंदर कॉन्स्टेंटली बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस चलती रहती हैं और इन्हीं केमिकल रिएक्शंस की वजह से हम सर्वाइव कर पाते हैं। अब फॉर एग्जांपल लेते हैं, एक सिंपल सी बात हम देखते हैं कि भाई टेंथ स्टैंडर्ड में आपने डाइजेशन का चैप्टर पढ़ा होगा। डाइजेशन के चैप्टर में आप ये पढ़ते हैं कि भाई डाइजेशन की प्रोसेस के दौरान जो आप फूड खाते हैं उस फूड को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ा जाता है जो कि आपकी बॉडी एब्जॉर्ब कर सके।
अब ये जो प्रोसेस है, इसी प्रोसेस में इतनी सारी केमिकल रिएक्शंस इन्वॉल्व हैं। जैसे ही खाना आपके माउथ में जाएगा वहीं से केमिकल रिएक्शंस शुरू हो जाएंगी। अब इसी का एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि जैसे ही आप खाना अपने माउथ में डालते हैं, जैसे मान लीजिए आपने आज आलू की सब्जी खाई है। अब आलू के अंदर क्या चीज़ प्रेजेंट होता है? आलू में स्टार्च प्रेजेंट होता है। जैसे ही स्टार्च आपकी सलाइवा में मिक्सअप होगा वैसे ही स्टार्च की डाइजेशन स्टार्ट हो जाती है। स्टार्च को सलाइवरी एमाइलेज माल्टोज, आइसोमाल्टोज और डेक्सट्रिन में तोड़ता है। This is a simple metabolic reaction which is taking place in our mouth. ये एक एग्जाम्पल है मेटाबॉलिक रिएक्शन का। और पूरी डाइजेशन की प्रोसेस में यही सिर्फ एक रिएक्शन नहीं है, बहुत सी रिएक्शंस होंगी। बहुत सी रिएक्शंस इस तरीके से होगी कि चलिए यहाँ पर स्टार्च टूटा, उससे ये प्रोडक्ट्स बने, फिर ये प्रोडक्ट्स फर्दर टूटेंगे। कहीं पर आपका स्टार्च डाइजेस्ट हो रहा है, जैसे कि माउथ में स्टार्च की डाइजेशन हुई, फिर खाना आपके स्टमक में चला जाएगा, वहां पर आप सुनते हैं कि भाई एच सी एल रिलीज होता है, प्रोटीन्स की डाइजेशन होती है। प्रोटीन्स जो कि एमिनो एसिड्स के पॉलीमर्स हैं उनको एमिनो एसिड्स में तोड़ा जाता है। तो during the process of digestion इतनी सारी केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं और ये सभी रिएक्शंस एक तरीके की मेटाबॉलिक रिएक्शंस हैं। अब एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में CO2 water के साथ कंबाइन करके सोलर एनर्जी की प्रेजेंस में, जो कि क्लोरोफिल ट्रैप करता है, ग्लूकोज बनाता है और इस प्रोसेस में ऑक्सीजन रिलीज होता है। ये भी एक मेटाबॉलिक रिएक्शन है। यहां पर जो सोलर एनर्जी है उसे केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जा रहा है। ग्लूकोज जो आपका बनता है, glucose is an energy rich compound. उसमें जो एनर्जी आई है वो सन से आई है। क्लोरोफिल ने सोलर एनर्जी को ट्रैप किया और उसी सोलर एनर्जी को ट्रांसफॉर्म कर कर आपका ये ग्लूकोज बना, which is an energy rich compound. ये वो मेटाबॉलिक रिएक्शन है जो कि प्लांट्स में होती है, जिसकी वजह से जो प्लांट्स हैं वो ग्लूकोज सिंथेसाइज करते हैं फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में। So it is also an example of metabolic reaction.
अब बात ये आती है कि भाई एक पॉइंट तो ये हो गया है कि भाई मेटाबॉलिक रिएक्शंस क्या हैं। मेटाबॉलिक रिएक्शंस नाम दिया गया है उन सभी रिएक्शंस को जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में हो रही हैं। That is simple. Metabolic reactions, that is the sum total of all the chemical reactions which are taking place in the body of living organisms. तो इस पॉइंट को नोट कर लेते हैं। First important point, metabolic reactions are sum total of all reactions taking place in the body of living organisms. पहला पॉइंट हो गया ये। दूसरा पॉइंट, जैसे लैब में आप किसी केमिकल रिएक्शन को स्पीड अप करने के लिए उसमें कैटलिस्ट डालते हैं। कैटलिस्ट एक ऐसी चीज़ जो कि आपकी रिएक्शन की स्पीड को बढ़ा देगा। हालाँकि अब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आप ऐसा भी पढ़ेंगे कि भाई कुछ नेगेटिव कैटलिस्ट्स भी होते हैं जो कि रिएक्शन की स्पीड को स्लो डाउन कर देते हैं, बट अभी हम उस चीज़ के बारे में नहीं बात कर रहे हैं। एक सिंपल सी कॉन्सेप्ट ये है कि भाई जो कैटलिस्ट हैं वो केमिकल रिएक्शंस करवाते हैं लैब में। ठीक जिस तरीके से कैटलिस्ट लैब के अंदर केमिकल रिएक्शंस करवाते हैं, मेटाबॉलिक रिएक्शंस को एंजाइम्स कैटलाइज करते हैं। मैंने यहां पर एक वर्ड लिखा सलाइवरी एमाइलेज। ये एक मेटाबॉलिक रिएक्शन है जो हमारे माउथ में हो रही थी। इस रिएक्शन को कैटलाइज किसने करवाया? सलाइवरी एमाइलेज ने। और सलाइवरी एमाइलेज क्या है? एक एंजाइम है। तो एंजाइम्स को बोला जाता है बायोलॉजिकल कैटलिस्ट्स। जिस तरीके से लैब के अंदर रिएक्शंस को कैटलाइज कैटलिस्ट करते हैं, हमारी बॉडी में चल रही रिएक्शंस को कैटलाइज करते हैं एंजाइम्स। और एंजाइम्स क्या हैं? एंजाइम्स हैं बायोलॉजिकल कैटलिस्ट्स। अब आपको ये दिखेगा कि भाई चलो यहाँ तो सलाइवरी एमाइलेज दिख गया, अब ये फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस हुई है, यहाँ पर तो हमें कोई एंजाइम नहीं दिखा। तो ये जो मैंने रिएक्शन लिखी है फोटोसिंथेसिस की, ये बहुत ही सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखी है। जब हम फोटोसिंथेसिस के चैप्टर पर आएंगे तब हम देखेंगे कि ये रिएक्शन बहुत सारे स्टेप्स में हो रही है और हर एक स्टेप को एक बायोलॉजिकल कैटलिस्ट यानी कि एक एंजाइम कैटलाइज कर रहा है। तो बायोलॉजिकल कैटलिस्ट्स क्या हुए? Enzymes are biological catalysts which are catalyzing the metabolic reactions.
थर्ड पॉइंट, मेटाबॉलिक रिएक्शंस दो तरीके की होती हैं, कुछ होती हैं एनाबॉलिक, कुछ होती हैं कैटाबॉलिक। कैटाबॉलिक रिएक्शंस वो होती हैं जिनमें कुछ टूटता है और एनाबॉलिक रिएक्शंस वो होती हैं जिसमें कुछ बनता है। जैसे यहां पर स्टार्च टूट रहा है माल्टोज, आइसोमाल्टोज और डेक्सट्रिन में। It is a catabolic reaction. देखिए स्टार्च क्या होता है, आई uh, होप आप जानते होंगे, बट जिन बच्चों को नहीं पता है उनको मैं बता देती हूँ कि स्टार्च एक पॉलीमर है, किसका? ग्लूकोज का। आप कुछ इस तरीके से सोच सकते हैं स्टार्च के बारे में कि स्टार्च, जैसे मान लीजिए मैं एक सर्कल से एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल दिखाती हूँ, तो इस तरीके से बहुत सारे ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स हैं जिनकी एक चेन बनी है और इस चेन की ब्रांचेस हैं, ये ब्रांचेस भी ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स की ही बनी हैं इस टाइप से। अब यहां पर जो एक सर्कल है, एक जो आपको ये स्फेरिकल स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो आप ये देखें कि कितने सारे ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स की एक चेन है, एक लंबी सी चेन है, उस चेन की कुछ ब्रांचेस भी हैं। तो कुछ ऐसा सा स्ट्रक्चर आप स्टार्च का सोच सकते हैं। जब ये मेटाबॉलिक रिएक्शन होती है तो ये जो लंबी चेन है ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स की, ये छोटी-छोटी चेन्स में टूट जाती है। आइसोमाल्टोज, माल्टोज और डेक्सट्रिन का मैं अलग से स्ट्रक्चर नहीं डिस्कस कर रही हूं, अभी मैं सिर्फ आपको कैटाबॉलिक रिएक्शन समझाने की कोशिश कर रही हूं। सो इसलिए मैं इनको कलेक्टिवली एक छोटी सी चेन के द्वारा रिप्रेजेंट करूंगी कि ये छोटी सी चेन हो गई ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स की। तो ये एक कैटाबॉलिक रिएक्शन है जिसमें एक जो बड़ी ब्रांच्ड चेन थी ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स की, वो छोटी ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स की चेन में टूट गई। ये कैटाबॉलिक हो गई। एनाबॉलिक, जहां कुछ बनता है, जैसे फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में हुआ, CO2 और वाटर कंबाइन हुए और उससे ग्लूकोज बन गया, दैट इज एनाबॉलिक रिएक्शन. तो मेटाबॉलिक रिएक्शंस दो तरीके की हुई, ये है कैटाबॉलिक जिसमें कुछ टूटता है और ये है एनाबॉलिक जिसमें कुछ बनता है।
दो तरीके की हुई हमारे पास मेटाबॉलिक रिएक्शंस। ओके, तो अभी तक जो हमने तीन पॉइंट्स के बारे में डिस्कस किया कि भाई मेटाबॉलिक रिएक्शंस क्या होती हैं, वो सभी रिएक्शंस, उन सभी रिएक्शंस का सम टोटल लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में जो हो रही होती हैं, इन्हीं रिएक्शंस की वजह से हम जिंदा हैं। दूसरी चीज़, एंजाइम्स क्या हैं? एंजाइम्स बायोलॉजिकल कैटलिस्ट्स हैं। जिस तरीके से लैब में कैटलिस्ट होते हैं, हमारी बॉडी में मेटाबॉलिक रिएक्शंस को एंजाइम्स करवाते हैं और एंजाइम्स को बायोलॉजिकल कैटलिस्ट बोला जाता है। तीसरा पॉइंट कि जहां पर कुछ टूटता है वो कैटाबॉलिक रिएक्शंस हैं, जहां कुछ बनता है वो एनाबॉलिक रिएक्शंस हैं। तो दो ही तरीके की मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं, कैटाबॉलिक एंड एनाबॉलिक। तो तीन फीचर्स, तीन पॉइंट्स हमने डिस्कस किए मेटाबॉलिक रिएक्शंस के बारे में। अब हम बात करते हैं कि क्या मेटाबॉलिक रिएक्शंस डिफाइनिंग फीचर हैं या नहीं। दो कंडीशंस चाहिए डिफाइनिंग के लिए। पहली चीज, सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में होती हों मेटाबॉलिक रिएक्शंस। दूसरी चीज, किसी नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म या किसी नॉन लिविंग थिंग में ना होती हो। तो दिस पॉइंट इज ट्रू कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में होती हैं, चाहे वो छोटा सा बैक्टीरिया है जिसकी बॉडी में सिर्फ एक सेल है, या वो मल्टी सेलुलर कॉम्प्लेक्स ह्यूमन बीइंग है जिसकी बॉडी में बहुत सारे सेल हैं। तो मेटाबॉलिक रिएक्शन सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में होती हैं, ये पॉइंट तो ट्रू है। अब दूसरा पॉइंट, क्या किसी नॉन लिविंग थिंग में मेटाबॉलिक रिएक्शन होती है? द पॉइंट इज नो, किसी नॉन लिविंग थिंग में मेटाबॉलिक रिएक्शन नहीं होती। क्यों नहीं होती? मैंने बताया कि इन रिएक्शंस को कैटलाइज करने के लिए आपको एंजाइम्स की ज़रूरत होती है। अब हमारी बॉडी की अगर हम बात करें, हमारी बॉडी सेल से बनी है, सेल में डीएनए है, राइबोसोम्स हैं। डीएनए पर उन एंजाइम्स को सिंथेसाइज करने की इंफॉर्मेशन छिपी है और राइबोसोम्स की हेल्प से उन एंजाइम्स को बनाने वाले प्रोटीन्स को सिंथेसाइज किया जा सकता है। हमारी जो बॉडी के सेल हैं उनमें डीएनए है, डीएनए पर इन एंजाइम्स को बनाने की इंफॉर्मेशन है और राइबोसोम्स की हेल्प से हमारे सेल्स इन एंजाइम्स को सिंथेसाइज कर सकते हैं।
लेकिन नॉन लिविंग थिंग्स के अंदर ऐसी सेल्यूलर मशीनरी नहीं है। नॉन लिविंग थिंग के अंदर डीएनए नहीं है, उसमें राइबोसोम नहीं है, क्योंकि नॉन लिविंग थिंग में एक सेल्यूलर मशीनरी नहीं है जो कि एंजाइम को सिंथेसाइज करने के लिए चाहिए, इसलिए वो इन एंजाइम्स को सिंथेसाइज नहीं कर पाते। एंजाइम्स को सिंथेसाइज नहीं कर पाते तो मेटाबॉलिक रिएक्शंस बिना इन एंजाइम्स के नहीं हो पाती। तो METABOLISM दोनों ही फीचर्स को फुलफिल करता है and metabolism is a defining feature of the living organisms. Metabolism is a defining feature of the living organism. अब तक के दो फीचर्स डिफाइनिंग नहीं थे, ये पहला ऐसा फीचर है जो कि डिफाइनिंग है, जिसके बेसिस पर हम नॉन लिविंग थिंग्स को लिविंग ऑर्गेनिजम्स से डिफरेंशिएट कर सकते हैं। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है जहाँ से एक ट्रिकी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ, आप थोड़ा सा सोचिएगा उसके बारे में, फिर मैं एक्सप्लेन करती हूँ। मैंने अभी कहा कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस लिविंग ऑर्गेनिजम्स के डिफाइनिंग फीचर्स हैं, यानी कि लिविंग थिंग्स के अंदर या लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं। अब हमने एक मेटाबॉलिक रिएक्शन के बारे में बात की थी that starch is getting converted into maltose, isomaltose and dextrin. जब हमने एनाबॉलिक रिएक्शंस के, जब हमने कैटाबॉलिक रिएक्शन के बारे में बात की थी तो इस रिएक्शन को पढ़ा था। अब मान लीजिए मैं इस रिएक्शन को टेस्ट ट्यूब में करवाने लग जाऊँ। ओके, मैंने एक टेस्ट ट्यूब ली इस तरीके से और उसमें ग्रेटेड पोटैटो को डाल दिया। ग्रेटेड पोटैटो का मतलब क्या होता है कि आप पोटैटो को कस लें और उसके बाद जो उसका जूसी और फाइब्रस पोर्शन होता है उसको डाल दें यहाँ पर, तो पोटैटो में स्टार्च होता है। अब मैंने ड्रॉपर से इसमें दो ड्रॉप्स सलाइवा के डाल दिए। ये सलाइवा था इधर ह्यूमन सलाइवा। ह्यूमन सलाइवा में ये एंजाइम मिलेगा सलाइवरी एमाइलेज, और अब ये रिएक्शन होना स्टार्ट हो जाएगी, स्टार्च टूटने लग जाएगा इन कंपोनेंट्स में। अब मेरा रिएक्-, अब मेरा क्वेश्चन ये है कि मैंने कहा कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस लिविंग थिंग्स में होती हैं, हमारे अंदर ये मेटाबॉलिक रिएक्शन हो रही है हमारे माउथ में, हम लिविंग हैं। क्या ये टेस्ट ट्यूब जिसमें ये मेटाबॉलिक रिएक्शन हो रही है ये लिविंग है? वेदर इट इज लिविंग और नॉट, लिविंग मेटाबॉलिक रिएक्शंस और डिफाइनिंग फीचर हैं। इस टेस्ट ट्यूब में मेटाबॉलिक रिएक्शन हो रही है, सेम वही रिएक्शन आपके माउथ में भी होती है, तो क्या हम इस टेस्ट ट्यूब को लिविंग बोलेंगे? The answer is no. We will not say this test tube as a living. ऐसा इसलिए क्योंकि हमारी बॉडी में जब ये रिएक्शन हुई तो उसके लिए जो सलाइवरी एमाइलेज चाहिए था वो हमारी बॉडी के सेल्स ने खुद बनाया है, हमें कहीं बाहर से सलाइवरी एमाइलेज लेने की जरूरत नहीं पड़ी। लेकिन जब इस टेस्ट ट्यूब में ये रिएक्शन हुई तो सलाइवरी एमाइलेज बाहर से डाला गया है। तो हालाँकि इस टेस्ट ट्यूब में वही रिएक्शन हो रही है जो हमारे माउथ में है और जो एक मेटाबॉलिक रिएक्शन है, लेकिन ये टेस्ट ट्यूब लिविंग नहीं कहलाएगी क्योंकि इस रिएक्शन को होने के लिए सलाइवरी एमाइलेज को बाहर से ऐड किया गया है, सलाइवरी एमाइलेज बाहर से डाला गया है। हाँ, अगर ये टेस्ट ट्यूब खुद अपना सलाइवरी एमाइलेज बनाती तो ये लिविंग हो जाती, but that is not possible. That's why जो आप लैब के अंदर केमिकल रिएक्शंस करवा रहे हैं, जो लैब में केमिकल रिएक्शन, अगर कोई मेटाबॉलिक रिएक्शन आप टेस्ट ट्यूब में करवा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि टेस्ट ट्यूब लिविंग हो जाएगी। ओके, तो अब जो लैब में या टेस्ट ट्यूब में आप मेटाबॉलिक रिएक्शन करवाते हैं उसके लिए एक वर्ड यूज करते हैं हम, that is in vitro. That is in vitro. What is the meaning of this word? ये वर्ड कहता है कि इन विट्रो का मतलब जो आपने टेस्ट ट्यूब में केमिकल रिएक्शन करवाई। So this chemical reaction is in vitro metabolic reaction.
तो that was the important point. इस रिएक्शन को आप लिविंग रिएक्शन बोल सकते हैं। लिविंग रिएक्शन इसलिए बोलेंगे क्योंकि ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में होती है। बट अगर आप इसे लैब में करवाने लग जाएं, किसी टेस्ट ट्यूब में करवाने लग जाएं, जिसके लिए कि वर्ड इन विट्रो यूज़ किया जाता है, तो ये मेटाबॉलिक रिएक्शन इस टेस्ट ट्यूब को लिविंग नहीं बना सकती। Okay, so that was a very important point. इस पे थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो मेटाबॉलिक, तो मेटाबॉलिक रिएक्शंस के बारे में it is a defining feature of living organism, ये डिफाइनिंग फीचर है। दूसरा, मान लीजिए अगर आप किसी टेस्ट ट्यूब में कोई, अ, मेटाबॉलिक रिएक्शन करवाने लग जाएं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो टेस्ट ट्यूब लिविंग कहलाएगी। क्यों? क्योंकि उस रिएक्शन को करवाने के लिए जो एंजाइम चाहिए वो आप बाहर से ऐड कर रहे हैं, जबकि लिविंग बीइंग्स उस एंजाइम को खुद सिंथेसाइज करते हैं अपनी बॉडी में। ओके, अब नेक्स्ट फीचर हम डिस्कस करते हैं। वैसे नेक्स्ट फीचर की एक्सप्लेनेशन मैंने आपको इसी के अंदर दे दी है मेटाबॉलिक रिएक्शंस के अंदर, फिर भी हम डिस्कस करते हैं। Next is cellular organisation. Next is cellular organisation. Cellular organisation. Cellular organisation मतलब बॉडी के जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं वो सेल है, मतलब बॉडी सेल से बनी हुई है। अभी अभी हमने डिस्कस किया था कि भाई जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उन सभी में मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं और उन रिएक्शंस को करवाने के लिए एंजाइम्स की ज़रूरत होती है और एंजाइम्स को बनाने के लिए डीएनए की, राइबोसोम्स की, यानी कि एक सेल्यूलर मशीनरी की ज़रूरत होती है। अब मेटाबॉलिक रिएक्शंस तो सिर्फ लिविंग थिंग्स में होती हैं, सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स में होती हैं, इसीलिए जो CELLULAR ORGANISATION है वो एक फीचर है सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स का, कि सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की जो बॉडी है वो सेल से बनी हुई होती है। चाहे एक सेल हो चाहे बहुत सारे सेल हो, भाई बैक्टीरिया है, अमीबा है, उनकी बॉडी में सिर्फ एक ही सेल है, और ह्यूमन बींग्स है, बहुत सारे सेल्स हैं। But the thing is this कि जो भी चीज़ लिविंग है उसकी बॉडी सेल से बनी हुई है।
अब यहाँ पर एक बात आती है कि भाई वायरसेस के बारे में अब हम क्या कहें। जो वायरसेस हैं उनकी बॉडी सेल से नहीं बनी हुई होती, लेकिन वो आप पे अटैक करते हैं, ठीक है, आपको डिजीज करते हैं। तो वायरसेस जो हैं, वायरसेस को एक्चुअली लिविंग ऑर्गेनिजम्स और नॉन लिविंग थिंग्स के बीच की चीज़ माना गया है कि वो कंप्लीटली नॉन लिविंग भी नहीं है और वो कंप्लीटली लिविंग भी नहीं है। जब तक वायरसेस आपकी बॉडी से बाहर होते हैं, हवा में होते हैं, तब तक वो नॉन लिविंग हैं। आप देखेंगे आगे चलकर कि वायरसेस के इवन क्रिस्टल बनाए जा सकते हैं। जैसे आप लैब में कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल्स बनाते हैं, ठीक उसी तरीके से वायरसेस को क्रिस्टलाइज किया जा सकता है। लेकिन जैसे ही वो आपकी बॉडी में एंटर करते हैं तो आपकी सेल्यूलर मशीनरी को हाईजैक कर लेते हैं और उससे उनकी बॉडी के प्रोटीन्स का सिंथेसिस करवाते हैं। तो एक तरीके से देखा जाए वो लिविंग है, एक तरीके से देखा जाए वो नॉन लिविंग है, लेकिन वो कंप्लीटली लिविंग की कैटेगरी में नहीं आते, वो नॉन लिविंग और लिविंग के बीच की चीज़ है। तो वायरसेस को आप कंप्लीटली लिविंग नहीं कह सकते, वो लिविंग तभी हैं जब वो आपकी बॉडी में एंटर करते हैं। तो अब जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उन सभी की बॉडी सेल से बनी हुई है। That is point number one. Number two, किसी भी नॉन लिविंग थिंग की, भाई आप रॉक्स की बात करें, आप माउंटेन्स की बात करें, किसी भी नॉन लिविंग थिंग की बॉडी सेल्स से नहीं बनी होती और इसीलिए नॉन लिविंग थिंग्स में मेटाबॉलिक रिएक्शंस नहीं होती। तो CELLULAR ORGANISATION एक डिफाइनिंग फीचर है लिविंग ऑर्गेनिजम्स का। It is a defining feature of living organisms. Cellular organization defining feature है। सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी सेल से बनी हुई होती है। वायरसेस को कंप्लीटली लिविंग हम नहीं मानते हैं, वायरसेस की बॉडी सेल से नहीं बनी हुई होती तो हम उनको कंप्लीटली लिविंग भी नहीं मानते। दूसरा पॉइंट कि किसी भी नॉन लिविंग थिंग की बॉडी सेल से नहीं बनी हुई होती। अगर ऐसा होता तो वो भी एंजाइम बनाने लग जाते, उनकी बॉडी में भी मेटाबॉलिक रिएक्शंस हो जाती और वो भी लिविंग हो जाते, बट ऐसा नहीं होता। तो CELLULAR ORGANISATION भी एक डिफाइनिंग फीचर है लिविंग ऑर्गेनिजम्स का। तो METABOLISM भी डिफाइनिंग फीचर है, CELLULAR ORGANISATION भी डिफाइनिंग फीचर है। अब हम बात करते हैं हमारे लास्ट फीचर के बारे में, दैट इज CONSCIOUSNESS. तो CONSCIOUSNESS क्या चीज है?
मान लीजिए आप किसी गर्म प्लेट को छू देते हैं तो एकदम से आपका ब्रेन आपको इंस्ट्रक्ट करता है हाथ को हटाने के लिए। That is CONSCIOUSNESS. एक प्लांट है जिसके बारे में आपने सुना होगा, जिसे आम भाषा में छुई मुई का पौधा बोलते हैं। अगर उसके लीव्स को आप टच करेंगे तो उनके, उसके लीव्स बंद हो जाते हैं, उसके लीव्स बंद हो जाते हैं। तो ये जो एबिलिटी है लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पास to sense the stimuli and to respond, that is known as CONSCIOUSNESS. जब हमने गरम प्लेट को छुआ तो यहाँ पर स्टिमुली क्या था? Hot plate, that is high temperature. और हमने कैसे रिस्पॉन्ड किया? अपने हाथ को हटा के। जब हमने पत्तों को छुआ तो they are sensitive to touch, हमारा छूना उनके लिए स्टिमुली था और उनका रिस्पॉन्स था उनका बंद हो जाना। CONSCIOUSNESS is a characteristic feature of living organisms. अब आप ये सोचेंगे कि भाई चलिए हमारे केस में तो ऐसा दिखता है, लेकिन एक हम सिंपल से ऑर्गेनिज्म की बात करें, मान लीजिए एक बैक्टीरिया की हम बात कर लेते हैं, तो क्या वो CONSCIOUSNESS शो करता है? ऑफ कोर्स वो शो करता है। मान लीजिए आप किसी फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया को लेते हैं। फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया वो जो कि लाइट की हेल्प से अपना खाना बनाता है, और आपने बैक्टीरिया को किसी मीडियम में ग्रो करवा दिया। मान लीजिए ये एक मेरे पास प्लेट थी और इसमें मैंने बैक्टीरिया को ग्रो करवा दिया, बहुत सारे बैक्टीरिया हैं इधर। मैं पहले इस प्लेट को डार्क में रख देती हूँ कि ऐसी जगह पर मैंने रख दिया कि अंधेरा है वहाँ पर, बिल्कुल लाइट नहीं है। तो आप ये देखेंगे कि पूरी मीडियम के अंदर बैक्टीरिया फैले हुए हैं, यहाँ पर भी है बैक्टीरिया, यहाँ पर भी, हर जगह बैक्टीरिया फैला हुआ है। फिर मैं क्या करती हूँ कि इस मीडियम के एक हिस्से पर मैं लाइट डालती हूँ। मान लीजिए मैंने इस हिस्से पर लाइट डालना शुरू किया, इस कॉर्नर पर मैंने लाइट डालना शुरू किया, तो आप देखेंगे कि कुछ समय के बाद ये सारे फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया इस एरिया में कलेक्ट हो जाएँगे। जब तक डार्क कंडीशंस थी, यहाँ पर कंडीशंस डार्क थी, तो डार्क कंडीशंस में ये बैक्टीरिया, फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया जो कि लाइट की मदद से अपना खाना बनाते हैं, ये हर जगह फैले थे।
जैसे ही आपने एक पोर्शन पर लाइट डाली, इस वाले पोर्शन पर आपने लाइट डाल दी, यहाँ पर इस वाले पोर्शन पर, तो ये सारे बैक्टीरिया उस इल्यूमिनेटेड पोर्शन के अंदर इकट्ठे हो गए। तो इसका मतलब क्या है कि ये सेंस कर पा रहे हैं कि इस कॉर्नर में लाइट आ रही है और उसको रिस्पॉन्ड इन्होंने किया कि ये सारे उस एरिया की तरफ मूव कर गए जिस तरफ लाइट थी। तो CONSCIOUSNESS ऐसा नहीं है कि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स में ही होती है, सिंपल में भी होती है। और ये एक डिफाइनिंग फीचर है क्योंकि ऐसा नॉन लिविंग थिंग्स में नहीं होता। दूसरा, CONSCIOUSNESS सभी लिविंग थिंग्स शो करते हैं। मैंने बताया कि एक सिंपल सा बैक्टीरिया भी CONSCIOUSNESS शो करता है। तो CONSCIOUSNESS के बारे में first point, it is ability to sense stimuli and respond to it. ये हो गई CONSCIOUSNESS. दूसरा point, it is a defining feature of living organisms, कि ये डिफाइनिंग फीचर है। अब एक पॉइंट और कि भाई जो ह्यूमन बीइंग्स हैं वो एवोल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे एडवांस्ड ऑर्गेनिजम्स में आते हैं। तो ह्यूमन बीइंग्स में एक एडिशनल चीज़ देखने को मिलती है क्योंकि उनका जो ब्रेन है वो इतना ज़्यादा विकसित है, इस वजह से उनमें एक एडिशनल चीज़ देखने को मिलती है, that is self consciousness. That is self consciousness. Now what is the meaning of a self consciousness? Self consciousness को आप ऐसे समझ सकते हैं कि भाई आप जैसे ही बाहर जाते हैं कहीं पर भी तो रेडी होते हैं उसके लिए, तो जैसे ही आप मिरर के सामने खड़े होते हैं आप खुद को देखने लगते हैं, हम कैसे लग रहे हैं, हम कैसे दिख रहे हैं, ये हेयर स्टाइल सूट कर रहा है या नहीं, ये कपड़े सूट कर रहे हैं या नहीं मुझ पे, कम्युनिकेशन स्किल्स कैसी हैं मेरी। आप क्लासेस अटेंड करते हैं, इंग्लिश बोलने, इंग्लिश बोलना आप सीखते हैं या लैंग्वेज के ऊपर काम करना आप सीखते हैं किसी भी लैंग्वेज पे, तो आप कॉन्शियस हैं खुद के बारे में। This is known as a self consciousness. लेकिन आपने कभी किसी चूहे को या किसी बिल्ली को शीशा देखते हुए नहीं देखा होगा। हाँ, अब आप ये कहेंगे कि भाई बंदर को अगर शीशा देखे दे देंगे आप तो वो बंदर शीशा देखने लग जाता है। हाँ, वो देखता है, बट वो ऐसा नहीं देख रहा होता है कि मैं कैसा लग रहा हूँ। वो सिर्फ ये देख रहा होता है कि आउट ऑफ क्यूरियोसिटी कि ये चीज़ क्या है, मतलब व्हाट इज दिस थिंग।
ये क्या चीज़ है? तो वो क्यूरियोसिटी से देख रहा है। क्यूरियोसिटी और SELF CONSCIOUSNESS का डिफरेंस है यहाँ पर। वो आउट ऑफ क्यूरियोसिटी देख रहा है, लेकिन आप जब देख रहे हैं आप सोच रहे हैं अपने लुक्स के बारे में, you are conscious about your looks. तो ये चीज़ है SELF CONSCIOUSNESS की, कि जो SELF CONSCIOUSNESS है उसमें आप अपने बारे में सोचते हैं। तो ये जो प्रॉपर्टी है ये सिर्फ ह्यूमन बींग्स के पास है, क्योंकि एवोल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो ह्यूमन बींग्स हैं वो बहुत एडवांस्ड हैं। तो they are having an additional property of self consciousness. तो जो हमारी आज की वीडियो थी और कल की वीडियो थी उसमें हमने इन सभी फीचर्स के बारे में डिस्कस किया, growth के बारे में, reproduction, METABOLISM, CELLULAR ORGANISATION, CONSCIOUSNESS. इनमें से पहले दो फीचर्स डिफाइनिंग नहीं हैं और लास्ट के तीन फीचर्स डिफाइनिंग हैं। That is the conclusion of these two videos. Metabolic reactions के बारे में हमने पढ़ा। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मेटाबॉलिक रिएक्शंस के बारे में था वो ये कि मान लीजिए आप लैब में मेटाबॉलिक रिएक्शंस अगर करवाते हैं, अगर इन विट्रो मेटाबॉलिक रिएक्शंस हैं तो वो डिफाइनिंग फीचर नहीं होती। मान लीजिए आप लैब में कोई मेटाबॉलिक रिएक्शन करवाते हैं, किसी टेस्ट ट्यूब में आप करवा रहे हैं, तो वो रिएक्शन उस टेस्ट ट्यूब को लिविंग थिंग नहीं बना देगी, पहली चीज़। दूसरी चीज़, मेटाबॉलिक रिएक्शंस जितनी भी आपकी बॉडी में रिएक्शंस हो रही हैं उनका सम टोटल है। तीसरी चीज़, भाई बायोलॉजिकल कैटलिस्ट्स जो होते हैं, एंजाइम्स हैं जो कि कैटलाइज करते हैं मेटाबॉलिक रिएक्शंस को। चौथी चीज़, दो तरीके की मेटाबॉलिक रिएक्शन होती हैं, कैटाबॉलिक, एनाबॉलिक। कैटाबॉलिक जिसमें कुछ टूटता है, एनाबॉलिक जिसमें कुछ बनता है। ये बात हुई METABOLISM की। फिर हमने CELLULAR ORGANISATION की बात की कि भाई जो लिविंग थिंग्स हैं उनकी बॉडी हमेशा सेल से ही बनी है, क्योंकि सेल के अंदर ही वो मशीनरी है जिससे वो अपने एंजाइम्स का सिंथेसिस करते हैं और इन एंजाइम्स की वजह से मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं। दूसरी चीज़, कोई भी ऐसी नॉन लिविंग थिंग नहीं है जिसकी जो बॉडी है वो सेल से बनी हुई हो। फिर हमने वायरसेस के बारे में बात की कि जो भाई वायरसेस है उनको हम पूरी तरीके से लिविंग नहीं बोल सकते, वो लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की चीज़ें हैं। जब तक बॉडी से बाहर हैं नॉन लिविंग हैं, बॉडी के अंदर हैं तब वो लिविंग होती हैं। लास्ट वन, CONSCIOUSNESS के बारे में बात की कि भाई स्टिमुली को सेंस करना और रिस्पॉन्ड करना, ये है CONSCIOUSNESS.
और ये एक डिफाइनिंग फीचर है लिविंग ऑर्गेनिजम्स का। ह्यूमन बींग्स के पास एक एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी भी है, वो एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी है SELF CONSCIOUSNESS की, कि सेल्फ कॉन्शियस ह्यूमन बींग्स होते हैं, क्योंकि एवोल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे एडवांस्ड हैं ह्यूमन बींग्स। दैट्स वाई इनमें एक एडिशनल प्रॉपर्टी SELF CONSCIOUSNESS की भी है जो कि दूसरे लिविंग ऑर्गेनिजम्स में देखने को नहीं मिलती। सो, यहाँ पर ये हमारा टॉपिक ख़त्म होता है। अब हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस देखेंगे जो कि इस टॉपिक से पूछे गए हैं प्रीवियस कुछ ईयर्स में या फिर पूछे जा सकते हैं। So let us move to the questions.
Question number 1, sensitivity is the option first, ability to grow, option second, ability to reproduce, option third, ability to detect changes in the environment, option number 4, ability to capture sunlight. अब जो लास्ट वाला टॉपिक हमने डिस्कस किया था उसमें हम CONSCIOUSNESS के बारे में बात कर रहे थे और CONSCIOUSNESS को हमने बोला था that it is the ability to sense stimuli and respond to it. तो यहाँ पर जो आपका सेंसिटिविटी है that is the ability to detect changes in the environment, कि मतलब एनवायरनमेंट में जो आपके चेंजेस हो रहे हैं वो आप डिटेक्ट कर पा रहे हैं। तो right option is option C.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। Question number 2, When green plants capture sunlight and utilize it to synthesize glucose, the reactions involved during this process are said to be. Option number 1, catabolic reaction. Option number 2, anabolic reaction. Number 3, decomposition reaction. Number 4, chain reaction. अब देखिए, जैसे ही शब्द आपको सिंथेसिस दिखे तो वहां पर एक चीज आती है एनाबॉलिक रिएक्शंस की, कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस हमने दो तरीके की पढ़ी थी, एक कैटाबॉलिक था, एक एनाबॉलिक था। कैटाबॉलिक जिसमें कुछ टूटता है और जिसमें कुछ बनता है वो एनाबॉलिक है। तो यहाँ पर ग्लूकोज बन रहा है तो it is an anabolic reaction. तो option 2 will be the correct option. Question 3, which is not a feature of all living organisms. इनमें से ऐसा कौन सा फीचर है जो कि सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स शो नहीं करते? Number 1, METABOLISM. Number 2, CELLULAR ORGANISATION. Number 3, SELF CONSCIOUSNESS. Number 4, CONSCIOUSNESS. अब ये देखें आप, METABOLISM, CELLULAR ORGANISATION और CONSCIOUSNESS ये डिफाइनिंग फीचर हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, यानी कि जो फीचर सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स शो करते हैं। लेकिन SELF CONSCIOUSNESS एक ऐसा फीचर है जो कि सिर्फ ह्यूमन बींग्स शो करते हैं। एवोल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे एडवांस्ड हैं ये। और SELF CONSCIOUSNESS that means to say to be aware about themselves. तो ह्यूमन बींग्स ऐसे हैं जो कि SELF CONSCIOUSNESS शो करते हैं, बाकी कोई ऑर्गेनिज्म नहीं शो करता। So the correct answer is option C. Next question is, the living organisms can be unexceptionally distinguished from the non-living things on the basis of their ability for. तो क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि कौन से ऐसे फीचर हैं जिसके बेसिस पर लिविंग ऑर्गेनिजम्स को नॉन लिविंग थिंग्स से आप अनएक्सेप्शनली डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, यानी कि ऐसे कौन से फीचर हैं जो कि सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म ही शो करते हैं या जिसके बेसिस पर आप लिविंग ऑर्गेनिज्म को नॉन लिविंग से थिंग्स से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स को पहचान सकते हैं। Number 1, interaction with the environment and progressive evolution. अब इसमें जो पहला ये वर्ड आ जाता है क्वेश्चन में, इंटरेक्शन विद द एनवायरनमेंट, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लिविंग थिंग ही एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट करती हैं, नॉन लिविंग थिंग्स भी एनवायरनमेंट के साथ इंटरेक्ट करते हैं। जैसे मान लीजिए सॉइल इरोजन हो रहा है रनिंग वाटर की वजह से या विंड की वजह से सॉइल इरोड कर रही है, वो भी एक इंटरेक्शन है सॉइल का एनवायरनमेंट के साथ। अब मान लीजिए रॉक्स की वेदरिंग हो रही है, rock is a non living thing, लेकिन उसकी वेदरिंग हो रही है, चाहे वो, अ, आपकी वाटर से हो, चाहे किसी भी फैक्टर से हो कि भाई उसके ऊपर रेन गिर रही है उसकी वजह से रॉक टूट रहा है, तो rock is a non living thing but interact तो वो भी कर रहा है एनवायरनमेंट के साथ। तो इंटरेक्शन जो है एनवायरनमेंट के साथ वो लिविंग थिंग्स भी शो कर सकती हैं और नॉन लिविंग थिंग्स भी शो कर सकती हैं। तो पहला वाला तो आपका ऑप्शन नहीं होगा। सेकंड ऑप्शन reproduction. अब reproduction भी एक डिफाइनिंग फीचर नहीं है, हमने डिस्कस किया था। क्यों? क्योंकि सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स रिप्रोड्यूस नहीं करते। Third option growth and movement. Growth भी एक डिफाइनिंग फीचर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि नॉन लिविंग थिंग्स भी ग्रो करती हैं, non living things extrinsic growth show करती हैं। तो ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट ऑप्शन है। तो सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा है, रिस्पॉन्सिवनेस टू टच। अब ये जो रिस्पॉन्ड करना है, that this option is related to consciousness. Last जो हमने टॉपिक डिस्कस किया था कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पास एबिलिटी होती है रिस्पॉन्ड करने की। यहाँ पर टच का स्टिमुलस दिया गया है तो सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स ही रिस्पॉन्ड कर पाते हैं। So option C is the, option D is the correct option for question number 4। Option D जो है वो आप रहेगा।
तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो कि इस टॉपिक से रिलेटेड थे। I hope you like the video. Thank you so much for watching. Have a good day.